नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ Suresh Shrimali. Grahon ka Khel के इस विशेष कार्यक्रम आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चाहे मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम हो या एक साधारण व्यक्ति क्यों ना हो, नौ के नौ ग्रह किसी के Strong नहीं होते और ना ही किसी के नौ के नौ ग्रह खराब होते हैं। बस उनमें से जो ग्रह खराब है उसको ठीक करने के लिए आज मैं आप सभी के समक्ष हाजिर हुआ हूँ। मेरे साथियों, जिंदगी में छोटी बड़ी कई तरह की समस्याओं का आना एक निस्वार्थ या यूँ कहें कि एक जारी प्रक्रिया है, हर किसी के साथ हो सकता है। कभी भी कोई परेशानी या कोई परिस्थिति एक जैसी नहीं रहती, आसानी से सुलझती नहीं। ऐसी स्थिति में निराश नहीं होना चाहिए। सदा ही अपने चेहरे पर प्रसन्नता और मुस्कान रखें, क्योंकि नौ ग्रहों में कोई तो ग्रह है जो आपका साथ दे रहा है, बस उसे पहचानना है। हमारी जिंदगी में हो रही छोटी बड़ी समस्याओं का अब अंत होना तय है। आपकी कुंडली के कनेक्शन से रिलेटेड होते हैं नाइन प्लैनेट्स। इसमें से किसी एक प्लेनेट का बड़ा अहम रोल होता है। ये नौ ग्रह किसी की कुंडली में मजबूत स्थिति में हो नहीं सकते और ना ही किसी की कुंडली में खराब हो सकते हैं। वहीं इनकी स्थिति वीक होने पर इसके उपाय करने से नेगेटिव इफेक्ट कम होते हैं। कुंडली में हर ग्रह की स्थिति के अनुसार जातक को उसका फल मिलता है। कोई व्यक्ति अपनी कुंडली तो नहीं बदल सकता है, लेकिन कुंडली में ग्रहों को सुधार सकता है, संवार सकता है। कहते हैं कि खाली हाथ आए तो खाली हाथ ही जाएँगे, ऐसा नहीं है। हम भाग्य लेकर आए थे और कर्म लेकर जाएँगे। इसीलिए हर ग्रह के हिसाब से आज का एक कार्यक्रम आपको नोट करना चाहिए। किसी व्यक्ति की कुंडली में अगर सूर्य ग्रह कमजोर है, जो आत्मा के कारक ग्रह, आँखों के कारक ग्रह, हड्डी के कारक है, पिता है, आत्मविश्वास के कारक है, तो व्यक्ति को यह सब कुछ मिलता है। लेकिन अगर वो कमजोर है तो उसे लाल और पीले रंग के वस्त्र, गुड़, थोड़ा सा सोना, तांबा, माणिक्य, गेहूँ, लाल कोई भी कमल पुष्प हो या लाल पुष्प हो, कनेर का पुष्प क्यों ना हो, मसूर की दाल, गाय आदि को दान करना चाहिए। माणिक्य रत्न ज्योतिषी से पूछकर धारण करने से सूर्य की शक्ति प्रबल होती है। पिता के चरण स्पर्श करना और सूर्य को जल देने, आदित्य हृदय स्तोत्र के पाठ करने से और इसके अलावा सूर्य के ऊपर तांबा, लाल या सूर्यकांत मणि भी धारण की जा सकती है। इससे सूर्य ग्रह मजबूत होते हैं। चंद्रमा मनसो जातक, चंद्रमा मन और मस्तिष्क के स्वामी हैं। अगर आपकी कुंडली में वो ग्रहण दोष में है, विष दोष में है या पीड़ित है तो व्यक्ति को टेंशन, डिप्रेशन, एंग्जाइटी, अशांति रहेगी। इसे दूर करने और अच्छे चंद्रमा के पोजीशन को और बेहतर करने के लिए थोड़े आहार और व्यवहार में बदलाव लाना पड़ेगा। रात्रि के समय भोजन करने के बाद या खाना खाते समय ठंडी चीजों का सेवन करने से बचें। चंद्रमा की शीतलता पानी से मिलती है, इसलिए जल का दान करें और जल बर्बाद न करें। चंद्रमा को कच्चे दूध के साथ थोड़ा जल मिलाकर शाम के समय अर्घ्य देना चाहिए। सफेद चीजों का दान करना चाहिए। तीसरा प्लेनेट कुंडली में मंगल ग्रह, जिसे हम ग्रहों का सेनापति कहते हैं, वो आपको Strong पोजीशन देते हैं, बॉडी बहुत अच्छी देते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन अच्छा देते हैं, पुलिस, फौज, प्रशासन, एडमिन सर्विसेज में डालते हैं, और अगर मंगल आपकी कुंडली में कमजोर है, उसे मजबूत करने के लिए मंगलवार के दिन व्रत करें, बिना नमक के भोजन करें, हनुमान चालीसा, सुंदरकांड या बजरंग बाण का पाठ करें, हनुमान जी को सिंदूर और चमेली का तेल अर्पित करें, तांबा, लाल वस्त्र, लाल चद्दर, लाल पुष्प, मसूर की दाल दान करने से मंगल शुभ होते हैं। सफेद आंकड़े के पुष्पों की लाल रंग के धागे में माला बनाकर हनुमान जी को अर्पित करने से मंगल ग्रह मजबूत होते हैं। बात करते हैं बुध की। बुध मैनेजमेंट प्लानिंग ऑर्गेनाइज करने के स्वामी हैं। साथ में बुध गणितज्ञ है, बिजनेस का कारक है, बुध वाणी के कारक है, प्रेजेंटेशन के कारक है। अगर बुध आपकी कुंडली में कमजोर है या Strong है तो उसे और Strong बनाने के लिए आपको दुर्गा चालीसा और दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहिए। साथ ही बुधवार के दिन गणेश स्तोत्र का पाठ करना चाहिए, श्री गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करें और हरी चीजों का दान करें। श्रृंगार की सामग्री गरीब व्यक्ति की जो महिला है उसे दान करना चाहिए। इसके अलावा किन्नर को कुछ न कुछ डोनेट करने से बुध ग्रह मजबूत होते हैं। तो बात करते हैं देवताओं की गुरु बृहस्पति की। कुंडली में शिक्षा, धन कमाना, शादी हो या संतान, ये चारों पोर्टफोलियो गुरु के पास है। गुरु शुभ और मांगलिक कार्य करवाते हैं, शिक्षा और दीक्षा देते हैं। वहीं गुरु कमजोर है तो हर गुरुवार को पीली चीजों का दान करें। बेसन, चने की दाल, केला, केसर आदि का दान करना चाहिए। जो हल्दी की गांठ होती है उसे पीले कपड़े में लपेटकर गले में धारण करना या बाजू में धारण करने से गुरु बल, गुरु को बल मिलता है। इसके अलावा पीत वस्त्र जो पीताम्बर होता है वो ब्राह्मण देवता को डोनेट करने से लाभ मिलता है। भगवान शिव और विष्णु पुराण का पाठ करना चाहिए। बात करते हैं शुक्र की। शुक्र लग्जरी लाइफ देते हैं, लैविश लाइफ देते हैं, भोग, विलास, फैशन, पैशन, हॉबीज, सौंदर्य, अट्रैक्शन, ये सब कुछ शुक्र देते हैं। शुक्र ग्रह कमजोर हो तो ये सब डैमेज हो जाते हैं और मजबूत है तो और बेटर करने के लिए सफेद वस्त्र धारण करें शुक्रवार को। ओम द्राम द्रीम द्रोम सह शुक्राय नमः की पांच या एक माला जाप करना चाहिए। सफेद चीजों का दान करें, मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है। और साथ में जो अंगूठा है इसमें आपको चांदी या व्हाइट गोल्ड में छोटा सा हीरा लगाकर धारण करना चाहिए, नहीं तो सिर्फ चांदी की अंगूठी धारण करने से शुभ लाभ मिलता है। कोई भी गरीब स्त्री हो, सुहागन स्त्री हो, उसको सुहाग की सामग्री भेंट करनी चाहिए शुक्रवार को। बात करते हैं शनि की। ना काहू से दोस्ती और ना काहू से बैर। शनि ग्रह न्यायाधीश है, गलत काम करेंगे वो सबक सिखाएंगे। इंसान को इसमें शनिदेव को प्रसन्न करने, चाहे वो ढैया, साढ़े साती, किसी प्रकार से शनि परेशान कर रहे हैं, तो भोजन में सरसों का तेल का प्रयोग सर्दी में करना चाहिए। इसके अलावा शनिवार को व्रत रखे दशरथ कृत शनि स्तोत्र का पाठ करना चाहिए, हनुमान चालीसा का पाठ भी कर सकते हैं। अपना चेहरा किसी बर्तन में तेल डालकर देकर डकौत को दान करना चाहिए। जितने सफाई कर्मचारी उनको कुछ न कुछ भेंट करनी चाहिए। और साथ में जो शनि मंदिर के बाहर जो याचक बैठे रहते हैं उनको नमकीन खिलाने से शनि ग्रह मजबूत होते हैं। बात करते हैं राहु की। प्रिय साथियों, राहु आकस्मिकता का प्रतीक है, आकस्मिक रूप से अच्छा और बुरा कर देते हैं। राहु के लिए सबसे पहले बुध ग्रह को मजबूत करना चाहिए, गणेश जी की पूजा करनी चाहिए, हमेशा साफ स्वच्छ रहना चाहिए, आसपास भी स्वच्छता रखनी चाहिए। राहु के लिए हल्के नीले रंग के कपड़े धारण करना चाहिए और उसे डोनेट भी करना चाहिए। इसके अलावा ओम राम राहुवे नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। जितने भी जीव जंतु, स्पेशली कुत्ता, गाय, कोई भी काले रंग के हैं, उन्हें कुछ न कुछ भेंट करने से, उन्हें कुछ खिलाने से लाभ मिलता है, उन्हें पालना चाहिए, उनकी सेवा करनी चाहिए।
अब बात करते हैं केतु ग्रह की। केत छुड़ावे खेत। केतु एक ऐसा प्लेनेट है जो आकस्मिक रूप से रिज़ल्ट देते हैं और बिल्कुल स्थान परिवर्तन करवा देते हैं। अगर आपकी कुंडली में केतु कमज़ोर है तो आपको हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए। मंगलवार को लाल रंग की जो ध्वजा है उसे हनुमान जी के चरणों में रखनी चाहिए और हो सके तो अपने आसपास ऐसा स्थान देखिए जब कुष्ठ आश्रम, अनाथ आश्रम, वृद्धाश्रम है, उस पर कुछ डोनेट डोनेट करने से लाभ मिलता है और खाली पेट तुलसी के पत्ते चबाना बहुत शुभ माना जाता है। इसी से आपके नवग्रह मज़बूत हो सकते हैं। प्रिय साथियों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आप मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं या फिर टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंस अपाइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी हासिल कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।